जो हमारे चेहरे पर ओंठ के ऊपर बाल होते हैं और इधर कान के नीचे बाल होते हैं तो ये देखने में बहुत ज़्यादा गंदे लगते हैं और किसी किसी के भी बहुत ज़्यादा होते हैं। तो देखिए आज सारी प्रॉब्लम को दूर करेंगे और एक ही वीडियो में बताएंगे। तो देखिए कितना गंदा लग रहा है देखने में। और जो हमारे चेहरे पर हैं वो काले काले से दाग पड़ गए हैं, वो देखने में अच्छे नहीं लगते हैं। गर्मियों में बाहर जाते हैं तब भी किसी किसी का चेहरा बहुत ज़्यादा रेड रेड हो जाता है और आँखों के नीचे काले घेरे बन जाते हैं। तो देखिए कितना गंदा लग रहा है और यहाँ से झाइयाँ भी पड़ जाती हैं। तो इसके लिए एक रेमेडी ऐसी लेके आए हैं और आप लोगों के साथ शेयर करेंगे जो आपको बहुत ही पसंद आएगा। और बिल्कुल घर के सामान से ही बनाएंगे, इसमें कोई हम केमिकल वाली चीज़ मिला के नहीं दिखाएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो देखिए ये हमने एक आलू ले लिया है जो हमारी किचन में ही यूज होता है और हमारे चेहरे के लिए भी बहुत अच्छा होता है। एक बात और बता दें, जो आलू का जूस होता है वो हमारे जैसे जला हुआ है, कहीं पर दाग पड़ गया है तो वहाँ पर आलू को लगाने से, और ये जला हुआ है तो वहाँ पर भी आलू को लगाने से हमारा जला हुआ सही हो जाता है और दाग भी नहीं रहता है। तो इसी तरह से आज चेहरे में भी इसको हम किस में यूज करेंगे वो आप लोगों के लिए दिखाएंगे और वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो हमने छोटा सा आलू लिया है और हमें बड़ा आलू नहीं लेना क्योंकि तुरंत ही हम लगाएंगे, तो छोटा ही आलू सही है और चेहरे पर लगा के बिल्कुल आप लोगों के सामने लाइव प्रूफ दिखाएंगे। तो देखिए हमने चम्मच से ही आलू को काट लिया है, छोटे-छोटे पीस बना लिए हैं और इसको हमने कद्दूकस नहीं करा है। इसको हम मिक्सी के जार में अच्छे से पीस लेंगे। तो देखिए देखिए छोटा सा आलू था तो अभी दिख नहीं रहा है, फिर भी हमारे लिए काफ़ी है, चेहरे के लिए ज़रूरत है हमें। तो देखिए इसमें इतना सा जूस निकला, हमने पानी बिल्कुल नहीं मिलाया है, आलू में जूस निकलता है। तो इसको चम्मच से हम सारा निकाल लेंगे एक कटोरी में। तो ये हमारा आलू का जूस है, ये चाहो तो आलू का जूस भी निकाल सकते हैं या आलू सहित भी लगा सकते हैं। तो इसमें इसको हम किस चीज़ में मिलाएंगे वो भी चीज़ बहुत ही अच्छी है, बहुत ही हमारे लिए चेहरे के लिए अच्छी है, जो हम दुल्हन के लिए लगाते हैं उसी चीज़ में मिलाएंगे। तो देखिए हमने इसको ढक्कन से भी साफ़ कर लिया है, तो हमारे लिए काफ़ी है, इतना इतना ही हम रखेंगे। और इसमें जो छोटे-छोटे पीस हैं वो निकालेंगे नहीं, वो हमारा अच्छा सा स्क्रबर बन जाएगा। तो देखिए हमने एक चम्मच बेसन मिला लिया, इसका अच्छे से पेस्ट बनाएंगे, इसमें पानी नहीं मिलाया, बेसन को अच्छे से मिला लेंगे। तो ये हमारा देखिए बहुत ही अच्छा फेस पैक बनके तैयार हो गया है।
अभी इसमें एक चीज़ और ऐड करनी है, वो भी हमारी स्किन के लिए बहुत अच्छी चीज़ है। तो जो हम कच्चा दूध ले सकते हैं या तो उबला हुआ दूध ले सकते हैं। वैसे तो हमने कच्चा ही दूध लिया है, दूध कैसा भी हो दूध में चिकनाहट होती है तो हमारे चेहरे के लिए बहुत ही अच्छा रहता है। जिसकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई होती है उसके लिए ये फेस पैक बहुत अच्छा है। और इसमें आलू भी डाला है, वो भी हमारे चेहरे के जो दाग होते हैं काले काले से वो भी साफ़ करेगा। बेसन है, बेसन भी हमारे चेहरे में चमक लाएगा एकदम बहुत अच्छे से। और जो दूध हमने मिलाया है, दूध भी हमारे चेहरे के लिए, स्किन के लिए बहुत ही मुलायम और चमकदार बनाएगा। तो इसका हम अच्छे से पेस्ट बना लेते हैं। पेस्ट बनाने के बाद अभी हम चेहरे पर अप्लाई करेंगे। तो बहुत अच्छे से फेस पैक बन गया है देखिए। और इसमें जो आलू के छोटे छोटे से पीस थे वो हमने नहीं निकाले हैं। तो आज हमारे चेहरे की सारी प्रॉब्लम ख़त्म करेगा। हमारे चेहरे पर छोटे छोटे बाल हैं वो भी हटाएगा और जो पिंपल के दाग पड़ जाते हैं वो भी हटाएगा और जो बहुत ज़्यादा डार्क सर्कल हो जाते हैं वो भी ख़त्म होंगे। तो चलिए चेहरे पर अप्लाई करते हैं इस फेस पैक के लिए। तो फटाफट से चम्मच से ही लगा लेते हैं, जहाँ जहाँ पे चम्मच से लगेगा चम्मच से लगा लेंगे, फिर हाथ की मदद से लगाएंगे। देखिए हमने अच्छे से लगा लिया है चेहरे पर और इसमें कोई केमिकल की चीज़ नहीं मिली हुई है, बिल्कुल नेचुरल है। तो इसको हम आँखों के साइड हर जगह पर लगाएंगे, जिससे हमारी ना आँखों को नुकसान होगा, इससे कुछ भी नुकसान नहीं होगा। तो इसे हमने अच्छे से लगा लिया है और जो बाकी का बच गया है तो हम हाथों पर भी लगा लेते हैं। लगाने के बाद हम थोड़ी देर इसे छोड़ देंगे, कम से कम आध घंटे के लिए छोड़ देंगे। आध घंटे के बाद इसको हम साफ़ करेंगे। तो आध घंटा हो गया है, तो चलिए चम्मच से ही पहले हटाते हैं। और कितना अच्छा ग्लो आया है, एकदम बहुत ही साफ़ हो गया है। तो ये बेसन जो है वो हमारी स्किन के लिए बहुत अच्छा है, साफ़ रखता है और आलू का भी जूस बहुत अच्छा है हमारी स्किन के लिए। तो इसमें हमने केमिकल वाली कोई भी चीज़ ऐसी नहीं मिलाई है जो हमारे चेहरे को नुकसान हो और रेड रेड हो जाए। तो ये बहुत ही अच्छा गर्मी के लिए फेस पैक है, गर्मी हो या सर्दी हो, दोनों मौसम के लिए ये फेस पैक बहुत ही अच्छा है फ्रेंड। पहले हम चम्मच से छुटा लेते हैं, जो चम्मच में आ रहा है इसको हम फेंकेंगे नहीं, इसको हम अपने हाथों पर अप्लाई करेंगे। देखिए तो चम्मच से छुटाने के बाद जिस जिस जगह पे रह जाएगा तो इसको हम अच्छे से पानी से साफ़ कर लेंगे। और चम्मच से ऊपर की साइड इसलिए छुटाया जिससे हमारे छोटे छोटे से चेहरे पे रोंगटे हों वो भी निकल जाएंगे इससे। चाहो तो इसे अच्छे से चेहरे पर हाथों से वो मसाज भी कर सकते हैं, चाहो तो ऐसे भी छुटा सकते हैं। तो हमने मसाज नहीं किया था, इसी तरह से छुटा लिया है। तो हमारा चेहरा काफ़ी साफ़ और क्लीन भी हो गया है, एकदम चमकदार भी हो गया है। तो चलिए इसको हम धुलने के बाद फिर दिखाते हैं।
तो इसको धुलने के बाद दिखाते हैं कैसा रिजल्ट आया है इसका। एकदम बहुत ही प्यारा है, बहुत ही अच्छा ये फेस पैक बनाया है हमने और चेहरे पर लगा के दिखाया आप लोगों के लिए। तो रिजल्ट आपके सामने है, कैसा लगा एक बार हमें बताना। मिलेंगे इसी तरह से एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.